हेलो दोस्तों, हमारे पास क्वेश्चन दिया गया है sine A plus cos A का होल स्क्वायर प्लस में sine A minus cos whole का स्क्वायर इक्वल में क्या होगा। आप लोग ध्यान से देखिए दोस्तों, अगर मैं इस साइन ए को ए मान लेता हूं तो प्लस इस कोस ए को बी मान लेता हूं, तो इसी तरह यहां पर साइन ए को ए और कोस ए को बी, तो ये क्या हो जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो हम क्या करेंगे, हम ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फार्मूला लगाएंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा ए की दो, ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है दोस्तों, ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता है ए की दो जमा बी की दो प्लस टू ए बी। इसी तरह ए माइनस बी का होल स्क्वायर होता है ए की दो जमा बी की दो माइनस टू ए बी। अब हम इसके अंदर पुट करेंगे sine A plus cos A, तो sine A plus cos A क्या हो जाएगा, ए की दो जमा बी की दो, यानी कि साइन ए की दो जमा कोस ए की दो प्लस दो sine A cos B cos A. ठीक है, अब आगे क्या निशान दे रखे है दोस्तों, प्लस का, तो यहां पर क्या लगाएंगे sine A minus sine B cos B, तो यहां पर हम पुट करेंगे इस फार्मूले के अंदर इसको, तो हमारा क्या आ जाएगा साइन ए का स्क्वायर प्लस कोस ए का square minus two sine A cos B, ये minus two sine A cos B है दोस्तों, ये इधर क्या है प्लस में, इससे ए कट जाएगा, तो ये क्या बच गया sine square theta plus cos square theta, sine square theta plus cos square theta, यानी कि इसका मान भी एक होता है और इसका मान भी एक होता है, बीच में साइन प्लस का है तो हम इनको ऐड कर देंगे, एक और एक दो, दो क्या आ जाएगा दोस्तों हमारा आंसर आ जाएगा। यही क्या हमारा answer option number B is right. उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द प्राप्त हो सके।